Good morning children. Welcome to your English class. Children, yesterday we have started use of on, in and under. On, in or on, in or under कल हम लोग ने स्टार्ट किया था। Now today we will do some exercises about that. लेकिन first we will again repeat the same thing. On का यूज जब कोई चीज किसी चीज के ऊपर में होती है तो उसके लिए हम लोग ओ एन ऑन का यूज करते हैं। I N इन का यूज कहाँ करते हैं? जब कोई चीज किसी चीज के अंदर होती है। जैसे जो मिल्क होती है, मिल्क ग्लास के अंदर होती है, पानी भी ग्लास के अंदर होती है। The milk is in the glass. अंदर होने पर I N इन का यूज करते हैं, ठीक है। और जब कोई चीज़ किसी चीज़ के नीचे होती है, जैसे कि बॉल है वो टेबल के नीचे है, तो कोई चीज़ किसी चीज़ के नीचे होने पर हम लोग क्या यूज़ करेंगे? U N D E R under. Okay, let's start. First write the date here, today's date 10 11 20, ठीक है। We use where to know the place of thing. Look and tick the correct preposition, ठीक है। प्रीपोजिशन मीन्स यहाँ पर मतलब ये हो गया कि इसको हम लोग प्रीपोजिशन बोलते हैं। इन, ऑन एंड अंडर के ऊपर ही एक एक्सरसाइज है, उसी को हम लोग आज करेंगे, ठीक है। देखो देख, देखिए यहाँ पर जो एक बी बनी हुई है, एक मक्खी बनी हुई है, वो उस चेयर के कहाँ पर है? नीचे है, ऊपर है कि अंदर है? तो obviously you can see here the bee is under the chair. तो उसके लिए हम लोग क्या यूज करेंगे, कौन सा वर्ड यूज करेंगे? I N in, O N on की under? Yes, U N D E R under को टिक करेंगे, ठीक है। अब देखिए इन, ऑन एंड अंडर। अब देख, अब हम क्या देख सकते हैं, जो जो ये बी है, मधुमक्खी है, वो कहाँ बैठी हुई है? टीवी के ऊपर बैठी हुई है। तो ऊपर होने पर हम क्या यूज करेंगे? ओ एन ऑन। ऊपर होने पर हम क्या यूज करेंगे? O N on. The bee is on the television, the bee is on the TV. जो बी है वो टेलीविजन के ऊपर है, तो उसके लिए हम लोग ओ एन ऑन का यूज करेंगे, ठीक। The next is the bee is, the bee is under the table, the bee is under the table. जो बी है वो टेबल के नीचे है, तो अंडर, ठीक है। The bee is under the table. ध्यान से देखिए, ऊपर होने पर ऑन, नीचे होने पर U N D E R under, ठीक है। आप देखो नेक्स्ट देखिए, एक बोल बना हुआ है सूप का, देखिए एक स्पून भी रखा हुआ है, और जो बी है वो कहाँ पर है? इस बोल के अंदर है। कहाँ पर है? ऊपर भी नहीं है, नीचे भी नहीं, अंदर देखिए बैठी हुई इस बोल के कटोरी के अंदर बैठी हुई है। तो अंदर होने पर हम क्या यूज करेंगे? I N in. The bee is in the bowl, the bee is in the bowl, ठीक है।
नेक्स्ट फिर देखिए एक शू बना हुआ है और बी उस शू के अंदर घुसकर बैठी हुई है, ठीक है? जो बी है वो शू के अंदर घुसकर बैठी हुई है। The bee is in the shoe, the bee is in the shoe. जो बी है मधुमक्खी है वो शू के या सॉक्स जो भी बना हुआ है उसके अंदर बैठी हुई है। The bee is in the shoe, तो I N इन पर हम टिक करेंगे, ठीक। नेक्स्ट देखो, अब जो बी कहाँ बैठी हुई है, you can see the bee is on the book. जो बी है वो बुक के ऊपर बैठी हुई है। बी कहाँ बैठी हुई है? जो बी है वो बुक के ऊपर बैठी हुई है। तो उसके लिए हम लोग क्या यूज करेंगे? O N on. The bee is on the book. अब you have to you have to read the sentences. Okay, the bee is under the chair, ठीक है, the bee is under the chair. The bee is on the television. जो बी है वो टेलीविजन के ऊपर है। The bee is on the television. The bee is under the table. The bee is under the table. The bee is in the bowl. The bee is in the bowl, अंदर है। The bee is in the shoe. Bee जो है शू के अंदर है। The bee is in the shoe. And the last is the bee is on the book. Book के ऊपर बैठी हुई, इसलिए हम यहाँ पर ओ एन ऑन का यूज कर रहे हैं। The bee is on the book. Okay, page number forty five, you have to do it in your English book. Thank you children, have a good day, take care, bye bye.